तो दोस्ते बाफिर सब का बहुत स्वागत है, मैं हूँ विश्व, तो आज के इस वीडियो में जाने वाले हैं कि अगर आपके कंप्यूटर में या आपके लैप्टॉप में Bluetooth ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो उसको कैसे ठीक करते हैं, ठीक है, और 70% केसे में यह टेकनीक काम करती है, तो हमें जाना है सबसे पहले सर्च बाक्स में तो दिखिए नीचे यहा पर सर्च बाक्स का ऑप्शेन शह कर रहा है ठीक है, बस इस पर क्लिक कर दीजए तो सर्च बाक्स की विंडिवा की विंडू पर यह रहा आपका Bluetooth, ठीक है, आप Bluetooth के बगल में छोटा सा एरो दिख रहा है, इस पर क्लिक कर दीजे, तो Bluetooth Adopter आपको यहाँ पर शो होने लग जाएगा, ठीक है, अगर कुछ और शो हो रहा है, तो उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें सिर्फ Adopter से मतलब है, Bluetooth Adopter से, सिंपल इसको सेलेट कर दीजे, और राइट क्लिक करके इसको एक बार हमें डिसेबल करना है, फिर इसी को हमें दुबारा से इनेबल कर देना है, याद रखी, यहाँ बहुत सारे option आपको शो करेगा, जैसे अपडेट ड्राइवर है, अनिस्टाल डिवाइस है, दुनिया ब करेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पर डाउन एरो बन करके आ जाएगा, यह दिसेबल इके डाउन एरो यहाँ यहाँ पर शो हो रहा है, यह रहा डाउन एरो, इसका मलब करना के लिए यह जो ब्लुटूत अडाप्टर है, डिसेबल है, आप इनेबल करना भी बहुत इसका मतलब कि इनेबल हो गया है बस इतना ही करना है और कुछ नहीं करना है और 70% केसे में आपका Bluetooth तुबारा से काम करने लगेगा अगर फिर भी कुछ प्रप्लम आरे तो comment section में comment करेगा मैं बोरी कुछिश करूंगा उसको resolve करने की and I hope यह भी डप के लिए helpful रहा होगा